जो किसान साथी अमरूद की अपनी सर्दियोंकीफसल लेना चाहते हैं वे फरवरी माह से दो कार्य करते हैं। पहला कार्य होता है कि पौधों का पानी बंद कर देना। इसका अर्थ होता है कि पौधों को तावदेना। और दूसरा कार्य होता है पौधों में खोरालगाना। अब मैं आपको ये बताता हूं कि इन दोनों चीज़ों का अर्थ क्या होता है। ताव देने का मतलब ये होता है कि जब हमने पानी बंद कर दिया तो पौधे को नमी नहीं मिलेगी, और जब नमी नहीं मिलेगी तो पौधा सुसुप्ता अवस्था में चला जाता है और उसे पता चल जाता है कि उससे फसल नहीं लेनी है। और इसकी पत्तियां धीरे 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 पानी की कमी में नीचे गिरने लगती हैं। जो नए कल्ले निकलते हैं, जिन पर फूल आते हैं, उनका निकलना बंद हो जाता है। इसके साथ साथ हम एक काम और करते हैं कि दूसरा कार्य जो होता है वो होता है इसमें खोरालगाना, कि हम इसके आसपास गहरी खुदाई कर देते हैं। वो गहरी खुदाई उतनी होनी चाहिए कि जिससे कि जो भोजन वाली द्वितीयक जड़ें होती हैं वे कट जाएं। अगर कहीं वो जड़ें रह गई तो वो बहुत दूर से भी नमी खींच लेती है और आपका पौधा फिर उसमें कल्ले निकलने की संभावना होती है। किसान साथियों, अब की बार मैंने एक नया प्रयोग किया। मैंने क्या किया कि मेरे खेत में एक लाइन बड़े पौधों की थी और दूसरी लाइन छोटे पौधों की थी, जिन्हें मैं ताव नहीं दे सकता था। तो मैंने जो छोटे पौधे हैं और बड़े पौधों के बीच की जो लाइन की दूरी है वो आठ फीट है। इसमें मैंने ये कार्य किया कि एक लाइन में पानी चलने दिया ड्रिप से और दूसरी में बंद कर दिया, और बंद इस प्रकार किया कि महीने में एक बार मैंने ड्रिप से उन्हें पानी दिया और पानी पूर्णतः मैंने पंद्रह मार्च को बंद किया, जो मेरे तीन साल के पौधे हो चुके थे। एक अप्रैल को मैंने कटिंग कर दी उनकी और कटिंग कर उनकी गहरी खुदाई करवा दी। कुछ पौधों की मैंने गहरी खुदाई करवाई अपने सामने खड़े होकर, और बाकी पौधों को उनको कहा जो मेरे सहायक थे कि आप इस प्रकार खुदाई कर दें। या तो जानबूझकर जल्दी में किया उन्होंने ये कार्य, या उनसे गलती हो गई, वो इसकी गहराई को नहीं समझ सके। अभी तीन दिन की जो भ्रमण यात्रा से जब मैं वापस आया तो मैंने देखा कि पौधों में कल्ले निकल गए हैं।
अब मुझे क्या करना है? अगर इन कल्लों को मैं नियंत्रित न करूं तो मेरा जो बहारनियंत्रण है वो नहीं होगा, यानी cropregulation नहीं होगा और मेरी बरसात की फसल आ जाएगी। हमें बरसात की फसल रोकनी है जिससे कि उसका कुछ भाग हमारी सर्दियोंकीफसल में जुड़ जाए। आइए मैं आपको दिखाता हूं कि ये मैं किस प्रकार कर रहा हूं और क्या गलती हुई है और उसे किस प्रकार सुधार सकते हैं। किसान साथियों, ये देखिए, ये मेरी लाइन है जो तीन सौ वर्ष के पौधे हैं और इसके आठ फीट की दूरी पर ये दूसरी लाइन है जिसमें कि मेरे डेढ़ वर्ष के पौधे हैं। इनमें मैंने ताव नहीं दिया है, पानी देता रहा मैं इनमें, और इनमें मैंने पंद्रह मार्च के आसपास बिल्कुल पानी बंद कर दिया और एक अप्रैल को मैंने इनकी कटिंग की थी। ये पौधा देखिए और ये वाली लाइन देखिए। कल जब मैं घूम रहा था तो मैंने देखा कि इनमें कल्ले निकलने लगे हैं। ये देखिए, ये वाला, ये जितने भी थे सब के सब इन्होंने कल्लों ने निकलना शुरू कर दिया। अगर ये कल्ले निकल गए तो अभी से इनमें पंद्रह दिन के बाद इनमें नई कलियां आ जाएगी और फिर अगले पच्चीस दिनों में फूल खिलेंगे, जो कि मेरी बरसात की थोड़ी लेट फसल आएगी और मुझे सितंबर में फसल मिलेगी। और मुझे फसल लेनी है पंद्रह अक्टूबर से पहले, बिल्कुल नहीं लेनी है। तो किसान साथियों, आप देखेंगे कि मैंने जब इनमें ये खोरा लगवाया था, इनको बताया था कि इसको अच्छी तरह पलटी करें, गहरी खुदाई करें। इन्होंने क्या किया कि मैं इनको कार्य बताकर चला गया, किसी और कार्य में व्यस्त हो गया, और जब मैंने नीचे से देखा तो नीचे जड़ें पूरी तरह नहीं कटी थी। ये देखिए इस भी पौधे में। अब इससे क्या समस्या हुई, ये कल्ले क्यों निकले, मैं आपको ये बताता हूँ, ये आपके साथ भी हो सकता है। देखिए, ये जो मेरा सहायक है ये इसको खुदाई कर रहा है और पहले इसने ये जो मिट्टी है ये खींचकर बाहर निकाली और ये देखिए इस प्रकार ये इनको खुदाई कर रहा है। तो जो उन्होंने पहले खुदाई की थी इन लोगों ने, तो उसमें ऊपर से अपने हिसाब से सोच लिया कि हाँ छः इंच हो गई और आठ इंच हो गई, लेकिन ये जड़ें नहीं कटी थी और ये जड़ें नीचे से नमी भी लेती रही और वो नमी नहीं सूखी और इसके फलस्वरूप ये कल्ले आ गए।
तो ताव देने का मतलब है कि पानी बंद करना है और जो द्वितीयक जड़ें हैं उन्हें ख़त्म करने के लिए हमें, ताकि अगर कहीं थोड़ी बहुत ही नमी हो भी उसको न ले सकें, उनको हमें काटना है, जिसे हम खोरालगाना कहते हैं। अब आप ये देखिए कि इतनी बड़ी बड़ी जड़ें निकल रही हैं, ये देखिए। तो ये जड़ें नमी ले रही थी और उसके कारण हम सोच रहे थे कि ऊपर ये इसमें, इस पौधे में देखिए कि यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि बिल्कुल सूखा हुआ पड़ा है, लेकिन जब हम नीचे जाते हैं, इस मिट्टी को ऊपर की थोड़ा हटाते हैं और फिर खुदाई करते हैं तो हमें इस प्रकार जड़ें दिखाई देती हैं। और इसी के फलस्वरूप इसमें ये वाले जो कल्ले हैं निकलने शुरू हो गए। अब यहाँ मुझे दो कार्य करने थे, जिनमें से पहला कार्य है यह जो मैं कर रहा हूँ। दूसरा कार्य क्या है कि मैं इनमें कल सुबह ही 15% यूरिया का स्प्रे कराऊंगा। जो 15% का अर्थ है कि 100 लीटर पानी में आपको 15 किलो यूरिया डालना है और इसे पौधे को नहला देना है। तो जो ये बड़े पत्ते हैं देखिए, इसमें साफ दिखाई दे रहा है कि ये इसमें यहाँ पर कलियाँ भी शुरू हो गई। ये देखिए, ये वाली ये कलियाँ है। तो ये सब गिर जाएंगी और जितनी भी फुटान शुरू हुई है वो वहीं की वहीं रुक जाएगी। किसान साथियों, अमूमन हम जो मैंने पिछले वर्ष और उससे पिछले साल किया था, जो पिछले से पिछले साल किया था, मैंने यूरिया का स्प्रे किया था आधे खेत में और आधे खेत में हाथ से कलियां तोड़वाई थी। दोनों में मुझे कोई अंतर नहीं लगा, अच्छी फसल आई थी। पिछले वर्ष मुझे यूरिया की ज़रूरत नहीं पड़ी थी और मैंने <clears throat> 1 मई को कटिंग की थी, लेकिन अब की बार मैंने अपने साथियों से डिस्कस किया इस बात को कि क्या हम ऐसा कर सकते हैं कि अप्रैल में खोरा लगाएं और पानी बंद कर दें पूरी तरह से, और पूरे अप्रैल हम उसको ताव दें। इसमें कुछ पौधे, ये 10 पौधे मैंने छोड़ दिए थे ये देखने के लिए कि दोनों में क्या अंतर होगा। ये देखिए, इस पौधे में, इस पर पिछले वर्ष, इस टहनी पर पिछले वर्ष फल आए थे, ये इतनी बड़ी बड़े कलियां आ गई हैं। अब इसमें और 5-10 दिन में फूल खिल जाएंगे। तो जब मैंने अप्रैल में उनकी कटिंग की तो यहाँ से की थी, तो जितने भी कल्ले फूट रहे थे सब हट गए थे, 90% कटिंग से ही हट गए थे और बाकी मैंने हाथ से हटा दिए थे। लेकिन इनमें मैं ये अब हाथ से नहीं हटा सकता, मैं इनमें कटिंग भी 1 मई को करूँगा, तो कल उनके साथ इन पर भी मैं यूरिया का स्प्रे करूँगा। और ये देखिए जो नमी थी और जड़ें अच्छी तरह खुद कर अब कितना खुश्की आ गई इसमें। और इससे देखेंगे कि हमारे जो पौधा है उसके कल्ले निकलने बंद हो जाएंगे और जो थोड़े बहुत निकले हैं वो हम यूरिया के स्प्रे से समाप्त कर देंगे। एक मई के बाद मैं इसमें जो ये मैंने थाला बनाया है, इसमें बिल्कुल किनारे में और एक एक फावड़े से हटाकर मिट्टी यहाँ पर मैं खाद डलवाऊंगा और खाद डलवाकर इसको बंद करा दूंगा और फिर मैं इसमें फ्लड से पानी दूंगा। तो जो ये कटिंग वाले हिस्से हैं, जैसे ऐसे पौधे हैं, इनमें सब में भरपूर कल्ले नज़र आएंगे और भरपूर फसल आएगी। किसान साथियों, <clears throat> मेरा उद्देश्य जो मेरा खेत है ये, इसमें एक्सपेरिमेंट या प्रयोग करते रहने का है कि मैं देखूं कि ताव किस प्रकार दिया जाता है। क्योंकि सभी क्षेत्रों में मेरी जो वीडियो है बहुत लोग फॉलो करते हैं और उनको उन पर कार्य भी करते हैं और मुझे उसकी प्रशंसा भी करते हैं कि हमें इससे फ़ायदा हुआ। ये देखिए, ये मेरे तीन लाइनें हैं जिसमें 10 बाई आठ पर पौधे लगे हुए हैं। ताइवान पिंक है इसमें अधिकतर और कुछ पौधे इसमें वी एन आर के भी हैं। तो इसमें भी जो बड़े थे वो निकल आए और छोटों में थोड़ी सी ये देखिए फुटान आ गई। यहाँ भी मैंने खुदवाया था इनमें, ये देखिए, तो कल इसमें भी पूरा खुद जाएगा और मैं इसमें यूरिया का स्प्रे करूँगा और फिर आपको दिखाऊंगा कि क्या हुआ। तो किसान साथियों, सर्दियोंकीफसल लेने के लिए जो हम बरसात की फसल रोकते हैं उसे हम बहारनियंत्रण कहते हैं, यानी cropregulation कहते हैं। जो <clears throat> रिसर्च अनुसंधान प्रपत्र हैं, लेख हैं, उनमें लिखा गया है कि अगर आप एक फसल को रोक देते हो तो उसका लगभग अस्सी प्रतिशत के लगभग अगली फसल में जुड़ जाता है। बरसात में चूँकि समस्या आती है इसलिए हमने बरसात की फसल नहीं ली है। किसान साथियों, ये थी मेरी प्रस्तुति कि जो मैं कार्य कर रहा था उसमें क्या गलती हुई कि मैं ये सुपरवाइज नहीं कर सका कि इनमें अच्छी तरह से इसमें खोरा लग जाए। और पौधों ने ती-, पिछले तीन चार दिन में मौसम में भी थोड़ा बदलाव हुआ, नमी थी, कल हल्की हल्की दो तीन मिनट बारिश भी हुई, तो उससे इतनी नमी आने से ये कल्ले चल पड़े हैं और अब हमें इनमें इन्हें रोकना है। ये थी मेरी प्रस्तुति कि सर्दियोंकीफसल में कब खोरा लगाएं और उसको कैसे नियंत्रित करें, उसका किस प्रकार प्रबंधन करें कि आप अप्रैल में लगाएं। ये मेरा प्रयोग है, अभी आप न करें क्योंकि अप्रैल का महीना आधा तो गुजर ही चुका है। और जो आप मई में कटिंग करने वाले हैं, जो लोग, अगर उनके यहाँ ये समस्या आती है तो वो उसकी जड़ों के पास खोरा अवश्य लगा दें और अगर कल्ले निकल आए हैं तो उसमें पंद्रह परसेंट का यूरिया का स्प्रे अवश्य करें।
तो वे रुक जाएंगी और आवश्यकता पड़ी तो 10 दिन बाद एक स्प्रे और करें और फिर 1 मई से कटिंग कर अपने पौधों में पानी लगा दें, ताव ख़त्म कर दें और ताव जैसे ही ख़त्म होगी नई जड़ों का विकास शुरू होगा और तेज़ी से पौधों में कल्ले निकलेंगे। इसी के साथ विदा लेता हूँ। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।